Hello learners, welcome to our channel EDUWIZ PAWAN. I hope आप लोग सभी को अच्छे होंगे। आज हम लोग आज के सेशन में फिर से दो नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का डिस्कशन करने वाले हैं और ये same Jharkhand Council of Educational Research and Training Ranchi model question paper class tenth subjective set one से लिया गया है। क्वेश्चन है आप लोगों का जो लिटरेचर सेक्शन का था, what was Valli's favourite pastime, why does the poet want to turn and live with animals. यानी क्वेश्चन नंबर 16 और क्वेश्चन नंबर 17 के आंसर को आज हम लोग देखेंगे। इससे पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर 14 और 15 का सॉल्यूशन कर चुके हैं, वो वीडियो भी अपलोड कर दिया गया है, आप लोग से यदि मिस हो गया हो तो उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, so let's start today session. Question number 16, what was Valli's favourite pastime. ठीक है, वल्ली का फेवरेट पास टाइम क्या था? यानी दोपहर के समय में जनरली देखिएगा बच्चे लोग सोते वगैरह नहीं थे तो अपना कुछ खेलने चले गए, अ, कुछ गांव में घूमने निकल गए, मतलब अदर अदर एक्टिविटीज़ में इंगेज रहते थे। तो उसी तरह से वल्ली का क्या फेवरेट पास टाइम था, वो कैसे समय व्यतीत करती थी अपने खाली समय को। Answer is Valli was 8 years old. Valli की उम्र जो है वो 8 साल थी। And very curious about things, और वो चीज़ों को जानने के प्रति बहुत ही उत्सुक रहती थी। ठीक है, मतलब किसी भी चीज़ में वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लेती थी। Valli's favourite pastime was, ठीक है, अब आ गए हम लोग क्वेश्चन पे, उसका फेवरेट पास टाइम क्या था। तो बोल रहे हैं Valli's favourite pastime was standing in the front doorway. वो अपने फ्रंट दरवाजे पर क्या होती थी, खड़ी हो जाती थी। उसके बाद ऑफर हाउस, ठीक है, अपने घर के जो मुख्य मेन दरवाज़ा है वहाँ पर, and watching what was happening in the street outside, और वहाँ से उस दरवाजे से वो देखा करती थी कि इस स्ट्रीट में यानी गली में बाहर की ओर क्या-क्या गतिविधियाँ हो रही है, जैसे लोग आ जा रहे हैं, गाड़ियाँ आ जा रही हैं, आ, कोई बाज़ार लगा हुआ है, कोई फेरी वाला है। तो इस प्रकार से उसका गली से जो भी मतलब नज़र आता था वो सारा कुछ वहाँ दरवाजे पर खड़ी होकर देखा करती थी। It gave her many new unusual experiences, और इस प्रकार से वल्ली जो देखा करती थी ये इसको बहुत सारे नए-नए एक्सपीरियंस प्रदान करते थे। ठीक है, अनयूजुअल यानी आप बोल सकते हो जो कि हमेशा नहीं होते हैं। यूजुअल कहने का मतलब जो हमेशा होते हैं, रेगुलर एक ही चीज़ का दृश्य, लेकिन गली में क्या होता है कि वहाँ रोज़ अलग-अलग दृश्य दिखेगा। ठीक है, उसमें भी बोल रहे हो the most fascinating thing of all, यानी वो जो स्ट्रीट में अपने घर से के दरवाजे से देखा करती थी उसमें सबसे ज़्यादा उसके लिए जो फैसिनेटिंग था, जिस पर वो सबसे ज़्यादा आकर्षित होती थी, सबसे ज़्यादा तो उस, उसके लिए लुभावना था, वाज द बस। ठीक है, किसको देखकर वो सबसे ज़्यादा लुभाती थी। The bus that travelled between her village and the nearest town, एक बस थी जो कि उसके गांव से उसके नज़दीक के शहर जो है जाया करती थी। With new set of passengers each time, ठीक है, और प्रत्येक बार वो देखा करती थी कि नए नए पैसेंजर्स जो है उस बस में ट्रैवल करते हैं। तो that was the unending source of joy for Valli. यानी जब भी वो देखती थी, मान लो जैसे कोई, अ, युवक, कोई युवा जो है उस बस में चढ़ के जा रहा है और उसके बाद जब वो बस वापस आ रही है तो देख रहा है कोई वो मतलब लड़की बन गया, कोई लड़की उतर रही है, तो मतलब उसको आश्चर्य होता था कि लड़का गया था लड़की कैसे आ गई। कुछ इस प्रकार से, कभी कोई बूढ़ा, कभी बूढ़ी, कभी आदमी, कभी औरत, इस प्रकार से। तो हर बार नए नए पैसेंजर्स, तो ये उसको देखकर बहुत ही ज़्यादा फैसिनेटिंग लगता था। Okay, so learners, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि वल्ली का फेवरेट पास टाइम क्या था। ठीक है, come to the next question number 17, why does the poet want to turn and live with animals. ठीक है, ये बहुत ही आप लोगों का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, ये कई बार आप लोगों का फाइनल एग्जामिनेशन में पूछा गया है ये क्वेश्चन। ठीक है, तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, why does the poet want to turn and live with animals. लेखक जो है वो टर्न होकर एनिमल्स के साथ क्यों रहना चाहता है। ठीक है, दैट मीन्स वो एक तरह से आप बोल सकते हैं कि वो एनिमल की जो स्पीसीज़ है, प्रजाति है, उस एन-, मतलब एनिमल के रूप में वो, अ, जन्म लेना चाहता है और उसी रूप में वो, अ, मतलब सर्वाइव करना चाहता है। ठीक है, सीधे सीधे आप बोल सकते हैं कि वो एनिमल के साथ क्यों रहना चाहता है। तो क्यों रहना चाहता है? The poet want to turn and live with animals because they are happy and satisfied with what they have. ठीक है, तो एक तरह से आप लोग बोल सकते हैं इस जो क्वेश्चन है या जो चैप्टर है इसमें जो है एक कंपैरिजन किया गया है एनिमल्स का और किसके साथ, आप लोग बोल सकते हो ह्यूमन बीइंग के साथ। ठीक है, मनुष्यों के साथ। तो आप लोग देखिएगा मनुष्य लोग जो हैं कभी भी किसी भी मनुष्य से पूछो कि आपके पास कोई, अ, कोई ऐसा मनुष्य बताओ जिसको कि कोई दुख ना हो, तो हर कोई मनुष्य का देखोगे कुछ ना कुछ दुख है, प्रॉब्लम है, समस्या है, परेशानी है, दर्द है, मतलब हर किसी का कुछ ना कुछ है। ठीक है, एक तरह से बोल सकते हो तो वो हैप्पी नहीं है। दूसरा चीज़, किसी भी मनुष्य से पूछ लो कि क्या आप अपनी अवस्था या स्थिति से सेटिस्फाइड हो, संतुष्टि हो, संतुष्ट हो अपने जीवन से, तो वो ना में ही जवाब देगा, क्योंकि इस संसार में कोई भी ऐसा मनुष्य नहीं है। ठीक है, ऋषि मुनि वगैरह को छोड़ दो, वो लोग तो समझो भगवान ही है, तो उन लोग को यदि छोड़ दिया जाए तो देखोगे कोई भी मनुष्य जो है संतुष्ट नहीं है। ठीक है, मान लो किसी को पास कम पैसे हैं तो वो और पैसे पाना चाहता है, किसी के पास ज-, कम शोहरत है तो वो ज़्यादा शोहरत पाना चाहता है। इस तरह से मतलब कोई भी संतुष्ट नहीं है। लेकिन एनिमल्स के केस में लेखक को ये चीज़ नहीं दिखता है। ठीक है, इसीलिए वो ऐसा बोल रहा है कि एनिमल्स लोग जो हैं वो हैप्पी हैं और सेटिस्फाइड भी हैं, यानी खुश भी हैं और संतुष्ट भी हैं, लेकिन मनुष्य ऐसा नहीं है, इसलिए वो एनिमल के साथ रहना चाहता है।
फिर आगे next point, they are calm and self sufficient. Calm मने शांत चित्त, ठीक है। कोई भी मनुष्य देखोगे शांत चित्त नहीं है, हमेशा व्याकुल रहता है, क्रोधित रहता है। लेकिन एनिमल में ऐसा नहीं है, वो एकदम पीसफुल लिविंग, पीसफुल लाइफ व्यतीत करते हैं, तो वे काम है एंड सेल्फ सफिशिएंट, ठीक है, यानी जो भी उसके पास है उसमें वो संतुष्ट है, ठीक है, किसी से वो कंप्लेन नहीं कर रहे हैं, अ, किसी से छीना झपटी नहीं कर रहे हैं, कुछ इस प्रकार से। फिर next point, they do not complain about their conditions, ठीक है, वे लोग अपनी अवस्था के ऊपर कंप्लेन नहीं करते हैं। आए दिन देखिएगा आप लोग भी, आप लोग के दोस्त हुए, आप लोग के घर में हुए, हर किसी की कोई ना कोई समस्या है और वो कंप्लेन नहीं करता है, ठीक है। अभी जैसे आप ही लोग कल परसों कुछ बच्चे आ गए, कंप्लेन कर रहे हैं, सर मेरा स्टाइफिन नहीं आया, ठीक है, तो सर मुझे नोटबुक नहीं मिला, सर मुझे बुक नहीं मिला, इस तरह से मतलब कुछ कुछ कंप्लेन हमेशा रहता ही है। ये मैं एक जनरल एग्जांपल दे रहा हूँ, ठीक है, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग मत मांगने आइएगा नोटबुक या बुक्स वगैरह या ऐसा करके, लेकिन ऐसा है, ठीक है। They do not complain about their conditions, उनकी जो अवस्था है, ठीक है, मेरे पास कपड़े नहीं है, मेरे पास घर नहीं है, मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास बाइक नहीं है, तो इस तरह का ये क्या है, ये कंप्लेन है। तो ऐसा कंप्लेन ये एनिमल्स नहीं करते हैं। फिर next point, they do not lie awake in the dark, ठीक है, साथ ही साथ हम लोग देखोगे किसी किसी चीज़ को लेकर अंधेरे में स्वप्न देखते हैं, ठीक है, तो जागते हुए वे लोग स्वप्न नहीं देखते हैं, they do not lie awake, ठीक है, इन द डार्क. अंधेरा होता है, वे लोग आराम रहते हैं, सो जाते हैं, लेकिन हम लोग देखते हैं क्या कि अंधेरा होने के बाद भी हमें नींद नहीं आती, हम लोग सुख चैन से नहीं रहते हैं, ठीक है, हम लोग शांति से नहीं रहते हैं। Actually the modern world is full of fear, war, worry, stress, insecurity, इन सब चीज़ों से मॉडर्न वर्ल्ड भरा हुआ है, जिसके चलते आदमी संतुष्ट नहीं है, संतुष्ट नहीं है तो उसे नींद भी नहीं आती है। And weep for their sins, ठीक है, साथ ही साथ ये भी देखने को मिलेगा कि एनिमल्स लोग अपने कृत्यों पर, अपने किए गए कार्यों पर कभी भी उनको पछतावा नहीं होता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, वीप मने रोना और सिन मने होता है पाप। हम लोग कोई भी, अ, पाप करते हैं, बुरा काम करते हैं, तो देखोगे हम बाद में पछताते हैं कि मैंने ऐसा कर दिया, मैंने उसको गाली दे दिया, मैंने उसको मार दिया, ऐसा करके हम लोगों में पछतावा होता है। लेकिन एनिमल्स लोग के साथ ऐसा नहीं है। इसीलिए फाइनली हम लोग बोल सकते हैं कि लेखक जो है वो टर्न होकर एनिमल लोगों के साथ रहना चाहता है, ठीक है। Why does the poet want to turn and live with animals? तो these are the reasons. So learners, I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। फ्यूचर में जो है हम लोग इसके जो, अ, लॉन्ग क्वेश्चंस हैं उसे भी करने की कोशिश करेंगे। जो यहाँ पर एक क्वेश्चन आया है 18, who, how, who was Horace Danby and what kind of a person was he, और 19 क्वेश्चन यहाँ प्रिंटेड नहीं है, वो भी है, दो क्वेश्चन है लॉन्ग क्वेश्चन में जो कि आप लोगों का 5 मार्क्स का है। तो फ्यूचर में हम लोग इसे भी करने की कोशिश करेंगे और वो भी इम्पोर्टेंट है। So learners, please stay connected with our channel EDUWIZ PAWAN and please like, share, subscribe our channel. Thank you.